Hey guys, welcome back to my channel Deepika style और मैं हूं दीपिका। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope सब ठीक होंगे। तो आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूं वो है ये सांभर मसाला पाउडर। जो सांभर हम बनाते हैं उसमें हम इस मसाले का यूज़ करते हैं, इस पाउडर का यूज़ करते हैं। तो मार्केट में आसानी से मिल जाता है, बट अगर हम घर पे बनाते हैं तो ये और भी अच्छा होता है। घर का बना हुआ तो और भी अच्छा होता है ये सांभर मसाला पाउडर, और टेस्ट में भी बहुत अच्छा लगता है और इजीली इसको बनाया जा सकता है। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा।
अगर मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं न्यू वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।
तो सांभर मसाला पाउडर बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक चम्मच जीरा लिया है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे कुछ करी पत्ते लिए हैं, ये फ्रेश करी पत्ते हैं, आप के पास अगर सूखे हैं तो वो भी ले सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे सरसों दाना है और यहाँ पे ये काली मिर्च है आधी चम्मच और दो चम्मच धनिया है, साबुत धनिया है ये। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे आधा चम्मच ये हींग पाउडर लिया है। नेक्स्ट आधा चम्मच ये मेथी दाना है, एक चम्मच ये उड़द दाल है और एक चम्मच यहाँ पे चना दाल लिया है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे आधी चम्मच हल्दी पाउडर लिया है, ये देखिए हल्दी पाउडर है ये। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे कुछ साबुत लाल मिर्च ली हैं। आप जितना तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप लाल मिर्च अपने हिसाब से क्वांटिटी उसकी बढ़ा सकते हैं। तो चलिए फिर बनाना शुरू करते हैं। थोड़ा सा हम नारियल का भी यूज़ करेंगे। तो गैस पे मैंने पैन चढ़ा दिया है, गैस की फ्लेम को मीडियम रखा है। अब हम इन मसालों को रोस्ट करेंगे ताकि इनका मॉइस्चर निकल जाए। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे साबुत धनिया डाला है, उसको मैं रोस्ट कर लूँगी। इसका मॉइस्चर निकल जाना चाहिए तो उसको हल्का हल्का सा हम रोस्ट कर लेते हैं। तो ये देखिए धनिए के जो बीज हैं वो अच्छे से रोस्ट हो चुके हैं। अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं। तो अगेन हम उसी पैन में अब हम यहाँ पे चना दाल और उड़द दाल इन दोनों को हम थोड़ा सा सेक लेंगे ताकि इनका भी जो भी मॉइस्चर है वो निकल जाए। तो इन दोनों दालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और सेक लेंगे।
तो यहाँ पे दोनों दालें भी अच्छे से सिक चुकी हैं, तो इनको भी हम उसी बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो अगेन हम उसी पैन में मेथी दाना है उसको रोस्ट कर लेंगे और सरसों दाना भी हम साथ में डाल देंगे। इन दोनों को हम एक साथ रोस्ट कर लेंगे। आप चाहे तो सारी सामग्री को एक साथ भी रोस्ट कर सकते हैं या तो फिर एक एक करके भी इसको रोस्ट कर सकते हैं। तो इनको हम रोस्ट कर लेते हैं पहले। तो ये देखिए अच्छे से ये रोस्ट हो चुके हैं। अब हम इनको भी उसी बाउल में निकाल लेंगे। तो अगेन हम उसी पैन में जीरा डालेंगे और जो काली मिर्च ली थी आधी चम्मच उसको भी ऐड करेंगे और इन दोनों को साथ में हम रोस्ट कर लेंगे ताकि इनका भी जो भी मॉइस्चर होगा इसमें वो निकल जाए। तो इसको हम रोस्ट कर लेते हैं पहले। तो ये भी अच्छे से रोस्ट हो चुका है। अब हम इसको भी उसी बाउल में निकाल लेंगे। तो अगेन हम उसी पैन का यूज़ करेंगे और इसमें हमने जो साबुत लाल मिर्च ली थी उनको हम रोस्ट कर लेंगे। इनका भी हमें अच्छे से मॉइस्चर निकाल देना है ताकि जब हम इनको मिक्सर जार में डाल के ग्राइंड करें तो ये इजीली ग्राइंड हो जाएं। तो इसको भी हम अच्छे से रोस्ट कर लेते हैं। तो ये देखिए ये अच्छे से रोस्ट हो चुकी हैं। अब हम उसी बाउल में इनको भी निकाल लेते हैं। तो अगेन हम उसी पैन का यूज़ करेंगे और करी पत्ते को भी हम रोस्ट कर लेंगे। तो करी पत्ते भी हो चुके हैं, इनको भी हम बाउल में निकाल लेते हैं। तो अब हमने जो नारियल के टुकड़े लिए थे उनको भी हम अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। तो नारियल भी रोस्ट हो चुके हैं, इनको भी हम निकाल लेते हैं बाउल में। तो ये देखिए सारे रोस्टेड मसालों को मैंने इसमें एक बाउल में निकाल लिया है और इनको अच्छे से ठंडा कर लिया है। ठंडा करने के बाद ही हम इनको ग्राइंड करेंगे। तो ये ठंडे हो चुके हैं। अब मैं यहाँ पे एक मिक्सर जार ले रही हूँ। इन सभी चीज़ों को हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और अब हम इसमें डालेंगे हींग पाउडर। जो आधी चम्मच हमने हींग पाउडर ली थी उसको ऐड करेंगे और साथ ही साथ जो हमने हल्दी पाउडर लिया था उसको भी हम इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने दोनों चीज़ें ऐड कर दी हैं और अब हम इन चीज़ों को ग्राइंड कर लेते हैं। तो ये देखिए इन सभी चीज़ों का एक अच्छा सा मैंने फ़ाइन पाउडर तैयार कर लिया है।
तो बनके तैयार है हमारा सांभर मसाला पाउडर। तो अब हम इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो ये देखिए, सांभर मसाला पाउडर को मैंने एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है। इजीली इसको आप बना सकते हैं, बहुत इजी है, कोई ज़्यादा मेहनत नहीं है इसको पाउडर को बनाने में। आप इसको स्टोर करके कई महीनों तक इसको रख सकते हैं। तो आप ज़रूर बनाइएगा, इसको ज़रूर ट्राई करिएगा। और अगर आप ट्राई करते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और अगर मेरी रेसिपी ये आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली में। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ताकि जब भी मैं आप लोगों के लिए कोई नई वीडियो लेके आऊँ तो नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ या अदर कोई एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।